नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं भारत के AMCA Fighter jet के बारे में। 2020 में क्या-क्या अपडेट इसके ऊपर रहे उनके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। और साथ में दोस्तों जो लोग AMCA के ऊपर पूरी डिटेल वाली वीडियो देखना चाहते हैं तो उनके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में और साथ में कमेंट सेक्शन में एक लिंक दिया है, तो आप वहां से जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। वो पूरी 20 मिनट की वीडियो है जिसमें मैंने AMCA के बारे में हर एक डिटेल, इसके जो विंग टेल्स, हर एक बारे में पूरी डिटेल से आपको बताया है। और आपको नीचे प्लेलिस्ट का भी एक लिंक मिल जाएगा कमेंट सेक्शन में और साथ में डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां से जाकर जो प्लेलिस्ट है और जो Fighter jet AMCA के ऊपर जो रिलेटेड वीडियो है उनको आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अपनी वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि साल की आखिरी वीडियो होने वाली है। तो दोस्तों भारत ने Fighter jet के मामले में आत्मनिर्भर बनने के लिए खुद के एक इंडिजीनियस Fighter jet प्रोग्राम को सामने रखा है, जिसमें आप सबको पता है कि भारत का Tejas M K two twin engine deck based fighter jet और सबसे इंपॉर्टेंट भारत का AMCA यानी कि एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, जो कि फिफ्थ जनरेशन का Fighter jet होने वाला है, जिसमें सिक्स जनरेशन की खूबियां भी होगी, तो इस कारण से इसे 5.5 जनरेशन का Fighter jet माना जाता है। तो दोस्तों ये अभी तक डिज़ाइन फेज में है, लेकिन वो अपने अंतिम डिज़ाइन फेज में है, यानी कि 2020 के अंदर इसके अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस किए गए हैं और जो इसका डिज़ाइन फेज है वो बहुत जल्द फ्रीज होने वाला है। तो दोस्तों 2020 में क्या-क्या अपडेट रहे उनके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों एक आधिकारिक बयान के मुताबिक 2021 एरो इंडिया में आपको जो AMCA का फाइनल जो स्केल मॉडल होगा, जिसमें इसका जो डिज़ाइन है वो एक तरह से फ्रीज कर दिया जाएगा बहुत सारे चेंजेस के बाद, तो उसको दिखाया जा सकता है। और साथ में क्योंकि डिज़ाइन में कई तरह के सारे चेंजेस किए गए, जिसमें इसका जो फेज़ वन है वो कंप्लीट हो चुका है, जो फाइनल फेज़ है उसके ऊपर अब एडीए और साथ में एचएएल मिलकर काम कर रहे हैं और इसका डीआरडीओ भी इसकी जो टेक्नोलॉजी है वो बना रही है। और दोस्तों अब 2021 में अपने सेकंड फेज में ये एंटर होगा, जहां पर इसके जो प्रोटोटाइप बिल्ड का काम है उसे शुरू किया जा सकता है। और साथ में इसका जो रडार क्रॉस सेक्शन है उसको बहुत ज़्यादा कम करने के लिए इसमें बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं, जिसमें सबसे पहले तो जो डाइवर्ट लेस सुपरसोनिक इनलेट है यानी कि डीएसआई, उसको और ज़्यादा रिफाइन किया गया है ताकि उसका वजन भी कम हो और साथ में जो इसका सामने से फ्रंट रडार क्रॉस सेक्शन है जहाँ से सबसे पहले Fighter jet को ट्रैक करना शुरू किया जाता है वो और ज़्यादा कम हो। और डीएसआई यानी कि डाइवर्ट लेस सुपरसोनिक इनलेट को रिफाइन करने से इसका जो वजन है वो कम होगा, तो इससे इसकी जो परफॉर्मेंस है वो भी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। और दोस्तों साथ में जो फ्रंट सेक्शन है वहाँ का रडार क्रॉस सेक्शन कम करने के लिए इसमें कैनोपी बबल्स की जो है एक तरह से कोटिंग की जाएगी, जो कि इसे और ज़्यादा स्टेल्थी बनाएगी। और दोस्तों जो इसका इंजन का डिज़ाइन है उसको और ज़्यादा अंदर की तरफ किया गया है और जो हॉरिजॉन्टल जो टेल है उसको और ज़्यादा बड़ा किया गया है और साथ में जो इंटरनल वेपन बे है उसको और ज़्यादा इंप्रूव किया गया है ताकि वो और ज़्यादा वेपन्स को कैरी कर सके और जो स्टेल्थ फीचर है वो और ज़्यादा वो इंक्रीज कर सके जो इसका इंटरनल वेपन बे है। और दोस्तों जो इंजन है उसको अंदर की तरफ इसलिए किया गया है ताकि जो I R S T system है वे भी AMCA को ना ट्रैक कर सके और साथ में में जो AMCA का डिज़ाइन है वो आपको देखने को मिल सकता है, जो इसका फाइनल डिज़ाइन है। और दोस्तों इसके बाद डॉक्टर गिरीश एस जी के मुताबिक, जो कि एडीए के डायरेक्टर हैं, उनके मुताबिक AMCA की फर्स्ट फ्लाइट 2025 या 26 में होगी, लेकिन जो प्रोटोटाइप है वो 2024 में बनकर सामने आ जाएगा। और दोस्तों ये 2024 में प्रोटोटाइप सामने आएगा, लेकिन इसकी फर्स्ट फ्लाइट 25 से 26 में क्यों होगी, तो मैंने जो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप उस वीडियो से पूरी तरह से हर एक छोटी से छोटी डिटेल वहाँ से ले सकते हैं। और दोस्तों उसके बाद 29 जून को ये खबर सामने आई कि भारत का AMCA प्राइवेट सेक्टर के यानी कि जॉइंट वेंचर के तहत मिलकर बनाया जाएगा और जो प्राइवेट सेक्टर है उसकी हिस्सेदारी 51% से ज़्यादा रहेगी, जो कि वाकई में इस साल का सबसे बड़ा अपडेट था। और साथ में दोस्तों जो AMCA Fighter jet है इसके लिए एक मेजर अपडेट था। इससे जो इसकी प्रोडक्शन लाइन है उसमें किसी भी तरह का जो डिले नहीं देखने को मिल सकता है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर का आप सबको पता है कि वे कितनी जल्दी काम करते हैं, वे ओवर टाइम लगाकर भी अपने जो प्रोजेक्ट है उनको पूरा कर सकते हैं। और जो प्राइवेट सेक्टर है वही इसकी फंडिंग के लिए भी जो पैसा है वो अवेलेबल कराएगा, तो इस कारण से जो प्राइवेट सेक्टर है उसका अच्छा खासा हस्तक्षेप इसमें होगा। और दोस्तों बहुत से लोग कहते हैं कि भारत अपने जितने भी हथियार है जिनका प्रोडक्शन है उसे प्राइवेट सेक्टर को क्यों नहीं देता है। तो देखिए दोस्तों अभी भारत के प्राइवेट सेक्टर के पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है कि हम उन्हें एक साथ आज से घुसा दें, उनको थोड़ा-थोड़ा सिखाना पड़ेगा, तब जाकर हमारे डिफेंस सेक्टर के लिए जो हमारा प्राइवेट सेक्टर है वो रेडी होगा। नहीं तो दोस्तों अगर हम आज की तारीख में अगर मान लीजिए उनको सारी प्रोडक्शन लाइन दे देते हैं तो हो सकता है कि हमारी जो क्वालिटी है वो एक तरह से बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाए। और दोस्तों इसके बाद जो फंडिंग अवेलेबल कराएगा प्राइवेट सेक्टर, जिसमें 2028 में ये Fighter jet production के लिए रेडी होगा। और दोस्तों ये बात खुद आर माधवन जी ने सामने रखी थी, जो तमिलनाडु में इसके प्रोडक्शन का हिस्सा होगी, जो भारत की प्राइवेट कंपनी होगी। और साथ में दोस्तों ये प्राइवेट कंपनी ये टाटा भी हो सकती है या फिर भारत की रिलायंस हो सकती है या दूसरी कोई कंपनी हो सकती है। और दोस्तों इसमें सबसे बड़ी बात जो एच ए एल है वो केवल इस प्रोग्राम की जो प्रोडक्शन है उसको केवल लीड करेगी, जो पूरी सप्लाई चैन है वो प्राइवेट सेक्टर के हाथों में रहेगी। और जो पहले के प्रोटोटाइप है उनके लिए जो कॉस्ट आंकी गई है वो है लगभग 2.5 बिलियन से लेकर 3 बिलियन, यानी कि दोस्तों भारत को 21,000 करोड़ से ज़्यादा जो है इस प्रोजेक्ट के लिए आवश्यकता होगी जो इसके पहले प्रोटोटाइप होंगे। और दोस्तों हो सकता है 3 बिलियन से ये रकम बढ़कर आगे भी जा सकती है, क्योंकि दोस्तों जो फिफ्थ जनरेशन के Fighter jet होते हैं ये बहुत ज़्यादा हैवी कॉस्ट को मांगते हैं। और दोस्तों पहले भारत इसको फिफ्थ जनरेशन का Fighter jet बनाने वाला था, लेकिन दोस्तों उस हिसाब से आप सबको पता है कि 2030 तक बहुत से देश सिक्स जनरेशन के Fighter jet का जो प्रोटोटाइप है उसे सामने रख देंगे। तो ऐसे में ये Fighter jet आउटडेटेड ना हो जाए तो इसे भारत 5.5 जनरेशन का बनाएगा। तो इस कारण से इसमें जो सिक्स जनरेशन के बहुत से फीचर भी होंगे, जिसमें सबसे पहले तो 5.5 जनरेशन के लिए इसमें एआई सिस्टम का इस्तेमाल किया जाएगा, मल्टी स्पेक्ट्रम सिस्टम भी इसमें होगा और भी बहुत सारी खूबियाँ इसमें रहेंगी। और दोस्तों रही बात इसके वेपन पैकेज की, तो अगले साल भारत अस्त्र आईआर जो कि इंफ्रारेड मिसाइल होगी उसका टेस्ट करेगा, जिसकी रेंज 40 से 50 किलोमीटर से ज़्यादा हो सकती है। और दोस्तों अस्त्रा एम के टू जिसकी रेंज 150 किलोमीटर से 160 किलोमीटर तक होगी, उसका भी भारत टेस्ट करने वाला है। और इन दोनों मिसाइलों के लिए सुखोई थर्टी एम के आई के अंदर चेंजेस भी कर दिए गए हैं। और साथ में दोस्तों भारत ब्रह्मोस मिसाइल बना रहा है, यानी कि ब्रह्मोस का नेक्स्ट जनरेशन वेरिएंट जिसकी रेंज 250 किलोमीटर होगी, जो कि अवॉक्स किलर मिसाइल मानी जाती है। और अस्त्रा मार्क थ्री जो कि 320 किलोमीटर की रेंज के साथ आएगी और, और ये वेरी लॉन्ग रेंज की बीवीआर मिसाइल होने वाली है। और दोस्तों अब बात रही इसके इंजन की, तो दोस्तों Amca को 110 किलो न्यूटन वाले इंजन की आवश्यकता है जो कि फिफ्थ जनरेशन की खूबियों से लैस हो। और दोस्तों भारत लंबे समय से इंजन के लिए एक तरह से हाथ पैर मार रहा है, लेकिन भारत खुद से जो फंड की कमी होने की वजह से खुद से एक इंडिजीनियस इंजन को तैयार नहीं कर पाया। लेकिन दोस्तों अब भारत के सामने ऑप्शन है कि सैफरन और जो रोल्स रॉयस है उनके जॉइंट वेंचर की मदद से हम ऐसा इंजन बना सकते हैं जो कि 110 किलो न्यूटन की जो थ्रस्ट है उसे जनरेट करे। और दोस्तों जिसमें जो यूके की रोल्स रॉयस है उसके बहुत ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि दोस्तों आप सबको पता है कि 26 जनवरी को यानी कि रिपब्लिक डे को ये समझौता भी हो सकता है भारत और यूके के बीच, जब यूके के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन खुद भारत आएंगे यानी कि रिपब्लिक डे पर वे एक तरह से भारत के गेस्ट रहेंगे, तो हो सकता है कि उस समय बहुत सारी डिफेंस डील है वे भारत यूके के साथ साइन करेगा। दोस्तों ये जो कंपनी है इसके पास अमेरिकी एफ थर्टी फाइव इंजन का जो एक्सपीरियंस भी है, क्योंकि ये उसमें भी एक तरह से जॉइंट वेंचर में रह चुकी है। और जो भारत हर तरह की जो प्रॉपर्टी राइट्स चाहता है इंजन को लेकर वो भी ये देने को तैयार है और साथ में टेक्नोलॉजी को भी ये तैयार है। और दोस्तों रोल्स रॉयस का कहना है कि वे भारत को आने वाले सात सालों में ये जो इंजन है उसको रेडी करके प्रोवाइड करा सकते हैं। और दोस्तों ये 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट वाले इंजन की यहाँ पर बात हो रही है और साथ में हो सकता है रिपब्लिक डे पर ये समझौता हो जाए, जो कि बहुत अच्छी बात होगी। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि ये समझौता हो पाएगा? तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।